आप में से काफ़ी सारे लोग अपना एमएसएमई रजिस्ट्रेशन काफ़ी साल पहले किए होंगे, मतलब कि जिसको उस टाइम पे एमएसएमई रजिस्ट्रेशन या udyog aadhaar रजिस्ट्रेशन कहते थे। ऐसे में मोदी सरकार के द्वारा क्या किया गया है कि उसको जो है नामाकरण चेंज कर दिया गया है। तो जो पहले udyog aadhaar रजिस्ट्रेशन था उसको जो है अब Udyam Registration कर दिया गया है। दोनों सर्टिफिकेट अलग-अलग आप देखेंगे तो दोनों बिल्कुल चेंज कर दिया गया है। दोनों सर्टिफिकेट का वैल्यू सेम ही है, लेकिन मोदी जी क्रिएटिव आदमी है तो उन्होंने क्रिएटिव ढंग से नया सर्टिफिकेट जारी किया है ताकि उसी से काम होगा। काम दोनों का सेम ही है, कुछ भी अलग नहीं है, लेकिन आपको अब माइग्रेट करना पड़ेगा। ऐसे में कैसे आप udyog aadhaar को Udyam Registration में convert करेंगे, माइग्रेट करेंगे, वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सो हाय एवरीवन, मेरा नाम विजय है और आप देख रहे हैं Vijay Solutions. तो चलिए बता देते हैं कि कैसे आपको यह करना है। पहले जो है एमएसएमई की ओर से इस तरीके से udyog aadhaar का सर्टिफिकेट मिलता था, तो जो कि इस तरीके का होता था। अब इसको मोदी सरकार की ओर से इसको चेंज करके इस वेबसाइट से आपको करना होगा। तो इस वेबसाइट पर आना होगा और उसके लिए आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि एक ऑप्शन इन्होंने दिया है कि for those already having registered as a UAM, तो उनके लिए आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपसे udyog aadhaar नंबर मांगा जाता है। तो udyog aadhaar नंबर जो पहले वाला आपका सर्टिफिकेट होगा उसमें लिखा हुआ होगा, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। चलिए मैं यहाँ देख सकते हैं कि जैसे ये है तो मेरा यहाँ पे यह मिला हुआ है। अब मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे डाल देता हूँ। और यह देने के बाद अब यहाँ पे आप या तो ओटीपी जो है, के माध्यम से आपको ऑथेंटिकेट करना पड़ेगा। तो उसके लिए या तो आप मोबाइल पे ले सकते हैं या ईमेल पे ले सकते हैं या अपने सुविधा के अनुसार से कोई भी कर सकते हैं। चलिए मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ ताकि आपको सही से दिखे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि चलिए मैंने यहाँ पे मोबाइल वाला ही रहने दिया है कि मोबाइल पे हमारा ओटीपी आ जाएगा और मैं यहाँ पे वैलिडेट एंड जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देता हूँ। जिसके बाद जो है मेरे मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा जो इस udyog aadhaar में रजिस्टर था उसी पे जाता है। तो आपको ओटीपी यहाँ पे दे देना है देख करके। और यह देने के बाद आपको वैलिडेट ओटीपी देख रहे हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। जब इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे वही चीज़ लिखा है कि migration from UAM to udyog aadhaar, मतलब पहले यूएएन नंबर मिलता था, अब जो है उसको udyog aadhaar किया गया है। आपको करना ही पड़ेगा, अदरवाइज जो आपका काम जो है बाद में कुछ कहीं पे जरूरत पड़े तो रुक सकता है, तो इसलिए आप ये जरूर कर लें। चलिए मैं करके आपको दिखा दे रहा हूँ। सो उसके लिए जो है यहाँ पे नीचे देख रहे हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर आप नो करते हैं तो आपका जो है माइग्रेशन नहीं हो पाएगा। चलिए मैं यहाँ पे यस कर देता हूँ और यस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे माइग्रेट का एक ऑप्शन मिल जाएगा, तो माइग्रेट पे क्लिक कर देना है। जब इस पर क्लिक करते हैं उसके बाद नीचे इस तरीके से आ जाता है। अब आपको यहाँ पे देख सकते हैं पैन वेरिफिकेशन लिखा हुआ है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे पैन वैलिडेशन पर क्लिक कर देना है। जब इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे इस तरीके से यह आ जाएगा कि आपका पैन जो वैलिडेशन सक्सेसफुली हो गया है। आपको सिंपल से क्या करना है, यहाँ पे कंटिन्यू देख रहे हैं, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यह इस तरीके का फॉर्म खुल करके आ जाता है। उसके बाद आपसे कहा जाता है कि अगर आपका आईटीआई प्रीवियस ईयर का है, जो साल यहाँ पे दिया है बीस इक्कीस दिया हुआ, अगर है तो यस करेंगे, नहीं तो नो रहने देंगे। उसके बाद कहा जाता है कि आपके पास जीएसटी है, अगर आपके पास जीएसटी है तो यस करेंगे, नहीं तो नो पे क्लिक कर देना है। उसके बाद नीचे आना है। अब आपको यहाँ पे आपका नाम उम सब रहेगा, आपको इसको रहने देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे मोबाइल नंबर देख रहे हैं, यह वाला मोबाइल नंबर आपको देना होगा। तो जो सा भी आपका मोबाइल नंबर है वो आपको यहाँ पे दे देना है और यहाँ पे ईमेल आईडी दे देना है, जो भी आप ईमेल आईडी देना चाहते हैं। पहले वाला आप भूल जाओ, नया वाला आपको यह सारा भरना पड़ेगा। उसके बाद जो है नीचे आना है, यहाँ पे आपसे सोशल कैटेगरी पूछा जा रहा है। एक तरीके से यह जो आप नया सर्टिफिकेट बनाते हैं उसका सारा जो है प्रोसेस फिर से आपको शुरू करना पड़ेगा। चलिए कर लेते हैं। भी आप कास्ट से होंगे, सामान्य, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग जो भी होगा वो आपको बता देना है। चलिए मैं यहाँ पे जो भी है वो चुन लेता हूँ। जेंडर कहा जा रहा है तो मेल फीमेल जो भी होगा वो आपको चुन लेना है। और उसके बाद जो है यहाँ पे दिव्यांग के लिए कहा जा रहा है, अगर आप दिव्यांग हैं मतलब जो प्रोप्राइटर है, जो मालिक है इस बिजनेस का, वो अगर दिव्यांग है या नहीं वो पूछा जा रहा है, तो वो चीज़ें आपको बता देना है। यहाँ पे सारा एक तरीके से जो प्रोप्राइटर है मतलब जो मालिक है उस बिजनेस का, उसी के बारे में पूछा जाता है, तो वो चीज़ आपको बताना पड़ेगा। यहाँ पे आपको उद्यम का नाम बताना है कि आपके बिजनेस का नाम क्या रखना चाहते हैं, तो जो भी हम रखना चाह रहे हैं वो यहाँ पे है। अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे यूनिट नाम, इकाई का नाम कहा जा रहा है, तो आपको यहाँ पे रहेगा तो आपको देने की जरूरत नहीं है। नहीं तो आपको जो भी आपका होगा कंपनी, मान लो कि मैं विजय और इसमें सॉल्यूशन में एस सिर्फ छोड़कर आपको दिखा दे रहा हूँ, तो मैंने ये लिख दिया है और यहाँ पे ऐड यूनिट पे क्लिक करूंगा इस तरीके से, तो यह ऐड हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे आ गया। अगर किसी भी तरीके का इसमें गलती होता है तो आप इस पर क्रॉस पे निशान करके और सही नाम लिख करके ऐड यूनिट पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से यहाँ पे आ जाएगा। अब नीचे आना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे लोकेशन ऑफ प्लांट पूछा जा रहा है, तो जो सा भी आपका एड्रेस होगा, जो आपके बिजनेस है उसका जो एड्रेस होगा वो कंप्लीट एड्रेस आपको यहाँ पे देना होगा। चलिए मैं दे देता हूँ। उसके लिए जो है यहाँ पे यूनिट का नाम जो है जो आप ऊपर में यहाँ पे चुनते हैं वही आपको यहाँ पे आ जाता है, तो वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद जो है यहाँ पे कंप्लीट एड्रेस भर देना है। चलिए मैं भर देता हूँ। और यहाँ पे आपको पिन कोड दे देना है, जो सा भी आपके एरिया का पिन कोड होगा। और यह देने के बाद स्टेट चुन लेना है, जो सा भी आपका राज्य होगा। और यहाँ पे आपको जिला चुन लेना है, जो सा भी आपका जिला होगा। यह करने के बाद यहाँ पे देख रहे हैं लिखा हुआ है ऐड प्लांट, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जब इस पर क्लिक कर देते हैं तो यह इस तरीके से यहाँ पे आ जाता है। अगर आपको उसको गलती हो जाता है इसमें तो आप इस पर क्रॉस करके और फिर नया जो है ऐड कर सकते हैं। जब आप क्रॉस कर देते हैं तो इस तरीके से हट जाता है और नया वाला जो है इस पर ऐड मोड पे क्लिक करके और यहाँ पे ऐड कर देना है, तो इस तरीके से यह आ जाएगा। यह करने के बाद नीचे आना है। अब यहाँ पे आपको ऑफिशियल एड्रेस देना है। तो शुरू में जो आप देते हैं वो प्लांट का, मतलब जहाँ पे आपका आ, काम होता है। एक तरीके से मान लीजिए आपने कोई भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट डाल रखा है कोई चीज़ बनाने का, तो जो जहाँ पे मैन्युफैक्चर होता है उसका एड्रेस तो शुरू में दे देना है, क्योंकि वो प्लांट हुआ आपका। ऑफिस हो सकता है कि आप कहीं बाजार में लिए हो या किसी जो है शहरी इलाके में हो या रोड पे कहीं लिए हुए हो, तो वो एड्रेस दे सकते हैं। अगर दोनों सेम होगा तो आप दोनों सेम कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। चलिए उसके लिए जो है यहाँ पे कंप्लीट एड्रेस दे देना है। तो यहाँ पे कंप्लीट एड्रेस देने के बाद यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो भी आप स्टेट चुनते हैं उससे ये ऑटोमेटिक आ जाएगा कि उस अथॉरिटी से आप बिलोंग करते हैं या नहीं। अगर नहीं करते हैं तो आपको नो चुनना है, करते हैं तो यस करना है। ठीक है, जैसा भी होगा वो बता देना है। चलिए मैं यहाँ पे नो कर रहा हूँ। उसके बाद जो है यहाँ पे कहा जा रहा है कि अगर प्रीवियसली कोई आपका UAM नंबर है तो आप बता सकते हैं, अदरवाइज इसको एनए रहने देना है आपको। उसके बाद जो आपको यहाँ पूछा जाता है कि किस दिन आपने बिजनेस चालू किया है वो आपको बताना है। अगर आपने ऑलरेडी पहले से कोई और रजिस्ट्रेशन ले रखा होगा तो वो डेट आपको यहाँ पे दे देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे कोई भी एक डेट जो है दे देता हूँ। उसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, इस पर क्लिक करूँगा, जिसके बाद जो है कैलेंडर खुल जाएगा। मैं यहाँ पे मुझे मान लो कि 2016 में जाना है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा, फिर इस पर क्लिक करूँगा, जिसके बाद यह आ जाएगा। अब मुझे 2016 में जाना है तो 2016 में जाना है, महीना जो है चुन लेना है और डेट जो है वो चुन लेना है। तो इस तरीके से जो है, जो है आ जाएगा आपका डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, मतलब रजिस्ट्रेशन का डेट। जो भी आपका डेट होगा पीछे का आगे जो है वो दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। उसके बाद आपसे कहा जाता है कि आपका जो प्रोडक्शन है या बिजनेस जो शुरू हो चुका है, अगर है तो यस करेंगे, अदरवाइज नो सेलेक्ट करेंगे, जैसा भी होगा। उसके बाद जो है प्रारंभ का डेट बता देना है, तो जिस दिन भी होगा वो आप चुन सकते हैं। मान लीजिए फिर आपको वही प्रोसेस करना है, यहाँ पे सबसे पहले साल चुन लेना है, जो भी साल होगा यहाँ पे आपको महीना चुन लेना है और यहाँ पे डेट जो है आपको चुन लेना है कि कब डेट आपने चालू किया है। जिस भी डेट को आपने बिजनेस चालू किया और डेट चुन लेना है यहाँ पे। यह करने के बाद आपको बैंक का यहाँ पे डिटेल देना होगा, जो सा भी आपका बैंक है वो बैंक का नाम देना है। चलिए मेरा मान लो कि एचडीएफसी बैंक है तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ एचडीएफसी बैंक। यहाँ पे आईएफएससी कोड पूछा जा रहा है, जो सा भी आपका होगा वो आपको यहाँ पे देना है। और उसके बाद जो है यहाँ पे बैंक खाता नंबर दे देना है। और यह बैंक खाता देने के बाद आपसे पूछा जाता है कि आपका मेजर एक्टिविटी क्या है वो आपको बताना है। तो मतलब अगर आप मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो मैन्युफैक्चरिंग चुनना है, और अगर आप सर्विस में हैं तो सर्विस चुनना है। यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है मैन्युफैक्चरिंग एंड सर्विस। अब मान लीजिए कि मैं अपना बिजनेस कर रहा हूँ तो मेरा जो है ऑनलाइन का सारा काम है, तो मैं यहाँ पे सर्विस में आऊँगा। अगर आप कोई चीज़ बनाते हैं तो वो मैन्युफैक्चरिंग में आता है, ये बात आपको ध्यान रखना है। चलिए मैंने सर्विस कर दिया है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि मेजर एक्टिविटी आपका बिजनेस क्या क्या है, तो यह गैर व्यापारिक है या व्यापारिक है। ऑफकोर्स मेरा जो है ऑनलाइन काम है तो यह गैर व्यापारिक में आता है। तो यहाँ पे हमारा जो है नॉन व्यापारिक है तो मैं नॉन ट्रेडिंग चुन ले रहा हूँ। उसके बाद जो है यहाँ पे कहा जा रहा है कि आपको एनओसी कोड देने के लिए, अब आप आपको एनओसी कोड तो पता नहीं होगा, तो आपको क्या करना है, इसको छोड़ना है, नीचे आ जाना है। यहाँ पे फिर से आपको वही चुनना है, जैसे सर्विस है तो सर्विस चुनना है। यहाँ पे एनओसी कोड आपको चुन लेना है कि इसमें से सारा लिखा हुआ है कि मान लीजिए कोई वाटर ट्रांसपोर्ट है तो यह, एयर है तो यह, इस तरीके से आपको काफ़ी सारे ऑप्शन जो है यहाँ पे मिलता है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, चूंकि हमारा जैसा मैंने बताया कि हमारा बिजनेस जो है क्या है, ऑनलाइन मैं वेबसाइट चलाता हूँ, यूट्यूब चैनल चलाता हूँ, तो इस तरीके से तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, अपना जो है यहाँ पे इन्फॉर्मेशन सर्विस एक्टिविटी, मतलब मैं सिर्फ लोगों को इन्फॉर्मेशन देता हूँ, तो वो हमारा यहाँ पे दिख गया है कि यहाँ पे तिरसठ नंबर पे देख सकते हैं। तो इसी तरीके से जो है आप लोग को सर्च करना। अगर आप लोग को दिक्कत होता है तो आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं एनआईसी कोड, और इसको सर्च करेंगे तो आपको जो है नीचे आकर के एक पीडीएफ मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि एक पीडीएफ दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो यह पीडीएफ मिल जाएगा, जो कि यह पीडीएफ पूरा ओपन होगा। अब जब ये ओपन हो जाता है तो इसमें सारा कोड दिया हुआ। अब इसमें आपको सर्च करना है, मान लीजिए कि मुझे वेब का सर्च करना है तो मैं यहाँ पे कंट्रोल के साथ ए बटन लिखूंगा, और मान लीजिए कि हम मैं वेबसाइट चलाता हूँ तो मैं वेब लिखूंगा, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इस तरीके से जो है ये आ गया है कि डेटा प्रोसेसिंग और या अदर इन्फॉर्मेशन एक्टिविटी, देख सकते हैं यहाँ पे मिल जाता है। तो यह काफ़ी बड़ा पीडीएफ है, हर पीडीएफ में जो है यहाँ पे पूरा इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, आप यहाँ से निकाल सकते हैं इस पीडीएफ में से।
चलिए मेरा तो ऑलरेडी पता है तो मैंने यहाँ पे ये चुन लिया है। उसके बाद जो है N I C four code भी चुनना होगा। तो मेरा जो है यहाँ पे वेब पोर्टल है, इसलिए मैं वेब पोर्टल जो है यहाँ पे चुन लूँगा। अगर कोई न्यूज एजेंसी है तो उसका भी यहाँ पे चुन सकता है। चलिए मेरा वेब पोर्टल है, मैं वो चुन लिया हूँ। उसके बाद जो है N I C five digit code भी चुनना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि सारा डिटेल लिखा हुआ, तो इनमें से जो भी आपका एक्टिविटी होगा वो चुन लेना है। मेरा जो है ये नीचे वाला आएगा क्योंकि मैं जो हूँ सिर्फ जो है प्रोवाइड करता हूँ इन्फॉर्मेशन मीडिया के तौर पे, तो यह वाला चुन लिया हूँ। तो इसी तरीके से जो है आपको यहाँ पे जो भी आपका बिजनेस होगा उसको सही से चुनना है, गलती नहीं करना है। आप ध्यान से देखना, या तो आपको जो पीडीएफ है उसमें मिल जाएगा या यहीं पे आप सर्च करेंगे तो जो आप बिजनेस करते हो वही आपको चुनना है, ताकि जो है आपको कोई परेशानी न आए। अगर अगर कभी गलती भी हो जाता है तो आप सुधार कर सकते हैं, उसमें मैं ऑलरेडी जो है वीडियो बना चुका हूँ, मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगा। तो कभी सुधार भी हुआ तो इतना कोई ऐसी वाली बात नहीं कि सुधार नहीं हो सकता, मिनटों में चेंज हो जाता है। अब चलिए मैंने यहाँ पे चुन लिया है और मैं यहाँ पे ऐड एक्टिविटी पे क्लिक कर देता हूँ। अब मैंने कर लिया है तो यह इस तरीके से आ गया है। अगर कोई गलती होता है तो आप इसको क्रॉस करके और फिर से जो है यहाँ पे सुधार सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए मैंने अपना ये कर दिया है। अब यहाँ पे नंबर ऑफ पर्सन कहा जा रहा है कितने लोग काम करते हैं, जितने लोग भी यहाँ पे काम करते हैं आपको बता देना है। मान लीजिए कि यहाँ पे मेरे यहाँ पे तीन लोग काम करते हैं तो तीन लोग कर देंगे, आपके यहाँ दस लोग, चार लोग, पांच लोग, जितने लोग कर रहा होगा, मैं उदाहरण दे रहा हूँ यहाँ पे, तो मैंने तीन लोग मान लो कर दिया है। फीमेल पूछा जाता है कि फीमेल कितना है, यहाँ पे मेल के लिए पूछा जाता है, यहाँ पे फीमेल के लिए पूछा जाता है। अगर नहीं होगा तो जीरो कर देना है, अन्य जो है आपको जीरो कर देना है, जैसा भी होगा वो कर देना है। और उसके बाद नीचे आना है, आपको जो है इस पर टिक करना है। इस पर टिक करने के बाद यहाँ पे नीचे आना है। अब आपको यहाँ पे आपके बिजनेस के बारे में कहा जा रहा है कि कितना पैसा आपने लगाया है, वो एक तरीके से सारा डिटेल देना होगा। अब मान लीजिए कि आपने जो है दो लाख रुपए लगाया है तो आपको यहाँ पे दो लाख रुपए कर देना है। उसके बाद यहाँ पे कहा जाता है कि pollution control, research development, safety पे आपने कितना पैसा खर्चा किया वो बताना है। मान लीजिए कि आपने उस पर बीस हज़ार रुपये खर्चा कर दिया, चलो बीस हज़ार कर देते हैं। तो इस तरीके से जो टोटल जो है दोनों काउंट करके दिखा देता है कि चूंकि आपने दो लाख रुपए लगाया उसमें से बीस हज़ार चूंकि आपका सेफ्टी उफ्टी में चला गया, तो एक तरीके से आपका इन्वेस्टमेंट जो है एक लाख अस्सी हज़ार रुपया ही हुआ। वो आपको यहाँ पे दिखाता है कि net investment in plant and machinery जो इक्विपमेंट है वो आपको दिखाता है। तो यह आप सारा बता सकते हैं कि कितना रुपये का आपने पूरा पैसे लगाया है, उसमें से कितना पैसा आपने उसमें लगाया, ये दो चीज़ें बताना होता है। क्या करने के बाद आपसे टर्नओवर पूछा जा रहा है कि टोटल टर्नओवर आपका कितना था बीस इक्कीस में। अब जितने का आपका टर्नओवर था वो बता देना है। मान लीजिए कि आपका जो है टर्नओवर जो है मान लीजिए कि चार लाख रुपए का है, तो चार लाख आपको यहाँ पे कर देना है। तो इस तरीके से आएगा, तो यह आपको दे देना है। और उसके बाद नीचे आकर के यहाँ पे बता देना है कि आपका जो है गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस में आपने रजिस्टर कर रखा है। गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस क्या होता है वो मैं बताता हूँ। गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस है जहाँ पे आपको जो है सरकारी टेंडर अगर आपको, आपको चाहिए तो आपको उसी पे करना होता है, तो गवर्नमेंट ई प्लेस कहते हैं। उसमें ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, तो वो वीडियो जो है हमारे चैनल पे मिल जाएगा, या आप जो है सर्च करेंगे यूट्यूब पे भी तो आपको मिल जाएगा। जेम रजिस्ट्रेशन विजय शंकर लिखेंगे या Vijay Solutions लिखेंगे तब भी आपको मिल जाएगा। तो मैं इस पर ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन मैंने रजिस्टर किया नहीं है, बस आप लोगों को बताया था, तो मैं यहाँ पे नो कर दे रहा हूँ। उसके बाद कहा जा रहा है कि क्या आप जो है टीआरईडीएस में पोर्टल पर रजिस्टर के लिए इंटरेस्टेड है, अगर है तो आपको करना है, नहीं तो नो पर क्लिक कर देना है। उसके बाद कहा जा रहा है कि क्या आप नेशनल कैरियर सर्विस पे रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, मतलब यहाँ से जो है लोग मिलता है एक तरीके से, अगर आपको मैन पावर चाहिए सरकार का वेबसाइट है जहाँ पे जो है सभी लोगों का रजिस्ट्रेशन किया जाता है जिनको नौकरी चाहिए, तो अगर उस पर रजिस्ट्रेशन करना है तो बताना, नहीं तो नो कर देना है। और उसके बाद यहाँ पे देख रहे हैं submit and get final OTP देख रहे हैं, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद कहा जाता है कि जो आपने डेटा दिया है उसको चेक कर ले, इनफैक्ट मोबाइल नंबर भी, तो आपको इसको ओके कर देना है। अगर आपने सब चीज़ सही दिया होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ओटीपी आपके मोबाइल पे जाता है तो ओटीपी आपको यहाँ पे दे देना है। जो आप मोबाइल नंबर ऊपर देते हैं उसी पे आता है। चलिए मेरे मोबाइल पे ओटीपी आ गया है तो मैं वो यहाँ पे दे देता हूँ। और यह देने के बाद यहाँ पे जो कैप्चा कोड देख रहे हैं यह वाला यहाँ पे भर देना है। और यह करने के बाद फाइनल सबमिट देख रहे हैं, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे कहा जाता है कि जो आपने डेटा दिया वो करेक्ट होना चाहिए, क्योंकि उसके बाद जो है आप चेंज नहीं कर पाएंगे। तो चलिए चेंज हो जाता है, don't worry, correction आप बाद में कर सकते हैं, बस ये ऐसी फॉर्मेलिटी है तो इसको आपको ओके कर देना है। और उसके बाद जो है यहाँ पे देख सकते हैं कि यह आपका UAN नंबर मिल जाता है यहाँ पे, तो इसको आपको कॉपी करके या कहीं लिख करके रख लेना है, क्योंकि जो पुराना वाला आपका नंबर होता है वो बंद हो जाता है और ये नया वाला चालू हो जाता है। अब चलिए मैंने, मुझे ये UAM नंबर मिल गया है तो मैं इसको कॉपी कर ले रहा हूँ, इसको ओके कर देता हूँ। जब मैं ओके करूंगा तो यह इस तरीके से आ जाएगा, thank you for visiting Udyam Aadhaar portal of MSME, your registration number ये, तो यह मिल जाता है। अब आपको इसको क्या करना, प्रिंट करके इसको फिलहाल रख लेना है, क्योंकि इसी से जो है आप अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड कर पाएंगे। तो उसके लिए क्या करना है, इसको सबसे पहले प्रिंट कर लेना है इस पर क्लिक करके, ताकि यह आपका काम आए। अब चलिए मैंने यहाँ पे कर लिया है और यह मेरा हो गया है। अब आपको डाउनलोड करना है तो क्या करना है, वापस से आपको MSME की इस वेबसाइट पर वापस से आ जाना है और यहाँ पे जाना है। यहाँ पे देख सकते हैं प्रिंट वेरीफाई, इस पर जाना है और यहाँ पे देख सकते हैं प्रिंट udyamcertificate, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको अपना जो नंबर मिला था udyam registration वो देना है, यहाँ पे वो मोबाइल नंबर देना है जो अभी आपने दिया है आवेदन फॉर्म में। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है वैलिडेट एंड जनरेट ओटीपी, तो यह मोबाइल पे मुझे चाहिए तो मैं मोबाइल वाला चुन ले रहा हूँ, अगर आपको ईमेल पे चाहिए तो इस पर क्लिक कर सकते हैं। और उसके बाद जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है, जिसके बाद जो ओटीपी आपके मोबाइल पे जाएगा वो मोबाइल नंबर ओटीपी आपको यहाँ पे दे देना है। चलिए मेरे मोबाइल पे ओटीपी आ गया है, मैं वो यहाँ पे दे देता हूँ। और यह देने के बाद वैलिडेट ओटीपी एंड लॉगिन देख रहे हैं, इस पर क्लिक करता हूँ। जब मैं इस पर क्लिक करूंगा तो इस तरीके से जो है हमारा सारा डिटेल जो हमने फॉर्म में भरा है वो सब यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, ये प्रिंट सर्टिफिकेट का ऑप्शन देख रहे हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। एंड जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं यह कुछ इस तरीके से खुल करके आ जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे सारा हमारा नाम है और यहाँ पे सर्विस दिया हुआ है। यहाँ पे जो हमारा बिजनेस का नाम है वो यहाँ पे दिया हुआ है और जो हमारा डिटेल है वो मेरा यहाँ पे दिया हुआ है। तो इस तरीके से जो है ये आपको सर्टिफिकेट मिलता है। अगर आपको इसको प्रिंट लेना है तो आपको सिंपल सा क्या करना है, प्रिंट सिर्फ सर्टिफिकेट चाहिए, ये मतलब जो पार्ट अभी दिखा रहा है सिर्फ यही चाहिए, तो आपको इस पहले वाले पे क्लिक करना है। तो क्या होगा कि सिर्फ सर्टिफिकेट आएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि सिर्फ जो है सर्टिफिकेट आया है। वहीं अगर आप प्रिंट विथ एनेक्सचर देखते हैं, इस पर क्लिक करते हैं तो आपको जो है सारा सर्टिफिकेट भी मिलेगा और नीचे आएंगे तो आपको जो है जो आप फॉर्म भरे रहते हैं वो भी आता है। जो भी आपको प्रिंट चाहिए वो आपको चुन लेना है। उसके बाद यहाँ पे मान लो जो भी प्रिंटर होगा वो चुनना है आपको और उसके बाद प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो ये आपको प्रिंट होकर के प्रिंटर से मिल जाएगा। वहीं अगर आप इसको सेव करना चाहते हो और आप में ऑप्शन है सेव एज पीडीएफ का, जैसे मेरे में यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आ रहा है, तो यह इस तरीके से चुन सकते हैं और इसको सेव करके अपने पास रख सकते हैं। तो यह आपका Udyam registration हो जाएगा। इस तरीके से मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके से आप अपने पुराने वाले udyog aadhaar से Udyam registration में माइग्रेट कर सकते हैं और अपना सर्टिफिकेट पा सकते हैं। I hope को सारी चीज़ समझ में आ गया होगा। अगर कोई कंफ्यूजन है या कुछ सवाल है जो आप जानना चाहते हैं तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं जल्द से जल्द जवाब देने की कोशिश करूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।